फाइनेंशियल इंक्लूजन एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है भारत सरकार के लिए और आरबीआई के लिए। एक बहुत बड़ा चैलेंज बनकर के हमेशा से सामने आया है किस तरीके से हम अपने देश की जितनी भी आबादी है, खास करके गरीब लोग, इन्हें बैंक से जोड़ सकें, इनके अकाउंट्स को खोल सकें और इन्हें ये समझा सकें कि बैंक का लाभ उठाना, जो भी सुविधाएं मिल रही हैं बैंक की सुविधा का लाभ उठाना इतना मुश्किल नहीं है। ये एक चैलेंज रहा है। इस चैलेंज को कैसे ओवरकम करना है, टाइम टू टाइम बहुत सारे रिफॉर्म्स किए गए हैं, बहुत सारी स्कीम्स लाई गई हैं। उसमें एक जो बहुत बड़ा स्टेप लिया गया था भारत सरकार के द्वारा, ये था Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana, जिसमें भारत सरकार ने जितने भी गरीब लोग हैं उन सभी के लिए बहुत ही आसानी, बहुत कम दर पर या कह सकते हो बिना किसी रेट, बिना किसी फीस का बैंक अकाउंट ओपन करने की सुविधा रख दी थी। तो चलिए आज हम बात करते हैं Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana, फाइनेंशियल इंक्लूजन और भी बहुत कुछ। मैं हूं सुष्मिता त्रिपाठी और मैं आप सभी का स्वागत करती हूं banking wallah ऑफिशियल YouTube Channel पर। अब हम देखेंगे Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana kya hai और अभी ये न्यूज में क्यों था। तो देखो, सबसे पहला पॉइंट, जैसा मैंने आपसे कहा, Pradhanmantri Jan Dhan Yojana को कहा गया है ये national mission for financial inclusion है। फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या है, इस शब्द को 2005 में बहुत ज्यादा कह सकते हो इफेक्ट मिला, बहुत ज्यादा इसे स्कोप मिला था। 2006 में एक कमेटी बना दी गई थी सी रंगराजन जी की फाइनेंशियल इंक्लूजन के ऊपर। इसका मतलब होता है ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ना बैंक की सुविधाओं से, फाइनेंशियल प्रोडक्ट से, कम से कम कॉस्ट पे। ये बेसिक मतलब होता है फाइनेंशियल इंक्लूजन का, जो आपके सामने लिखा भी हुआ है। It ensure access to financial service namely banking, saving and deposit account, remittance, credit, insurance, pension in an affordable manner. ये इसका सबसे बड़ा उद्देश्य होता है। और इसी फाइनेंशियल इंक्लूजन को इफेक्टिव बनाने के लिए, सक्सेसफुल बनाने के लिए national mission for financial inclusion launch किया गया, जिसका, जिसे हम आज क्या कहते हैं, Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. अब हम थोड़ी और इंपॉर्टेंट बातें रिलेटेड टू Pradhanmantri Jan Dhan Yojana करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि इस स्कीम को लॉन्च किया गया तो इसका बेसिक एम क्या था, किस मोटिव से इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। जैसे आप यहां पर देख सकते हो, it ensure access to financial product and services at an affordable cost. तो ये केवल कह देने से नहीं होता, ऐसा क्या किया जा रहा था। देखो, इसमें जो सबसे बड़ा काम था वो ये था कि अब कभी भी कोई भी व्यक्ति, जनरली क्या होता है, कोई भी अगर बैंक जाता है और बैंक जा करके अपना कोई अकाउंट खोलना चाहता है तो नॉर्मल लोगों के लिए तो that is okay, हम तो सभी जा सकते हैं। बैंक क्या कहेगा, 500 मांगेगा, 1000 मांगेगा, 5000 मांगेगा, 10000 मांगेगा कि आपको मिनिमम डिपॉजिट करना है। तो बाकी लोगों के लिए तो ओके है, लेकिन एक ऐसे भी वर्ण है, इनफैक्ट भारत में ऐसे बहुत लोग हैं जो दिन भर की कमाई करते हैं और उसी को क्या करते हैं, उसी को खर्च करते हैं। तो उनके लिए वो 500, 1000, 5000, 10000, 15000 बहुत मुश्किल है, उनके लिए वो मिनिमम डिपॉजिट बहुत बड़ा चैलेंज है।
कर क्या सकते हैं? कर यही सकते हैं हम कि किसी तरह से जो मिनिमम डिपॉजिट वाला चैलेंज है इसको क्या किया जाए, इसे हटा दिया जाए। और सरकार ने कुछ ऐसे ही किया। सरकार ने कहा कि अब सभी लोग बैंक जा सकते हो, अकाउंट खोल सकते हो और आपसे कोई भी मिनिमम डिपॉजिट की बात नहीं करेगा। तो ये एक ऐसा अकाउंट है जहां पे कोई मिनिमम डिपॉजिट नहीं करना है, जहां without any kind of deposit आप अपना बैंक अकाउंट खोल सकते हो। तो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, सभी के लिए ये आसान हो गया था। एक और बात मैं आपको बताऊं, ऐसा नहीं है कि इसके पहले ऐसा कोई और अकाउंट नहीं आया था। इसके पहले BSBDA था, वो हम अपने अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। लेकिन भारत सरकार ने जब लॉन्च किया था Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana, उसके तहत भी जो अकाउंट खोले जा रहे थे उसमें किसी भी मिनिमम डिपॉजिट की रिक्वायरमेंट नहीं थी। तो ऑब्जेक्टिव फिर से मैं कहूंगी यही है कि फाइनेंशियल प्रोडक्ट और सर्विसेज जो है लोगों तक अवेल कराया जाए एट एन अफोर्डेबल कॉस्ट, और टेक्नोलॉजी का ज्यादा से ज्यादा उपयोग किया जा सके लोअर कॉस्ट और वाइड इन रीच तक। ठीक है, अब अगर हम बात करें कि इस पूरे योजना का बेसिक टेनेट या बेसिक प्रिंसिपल क्या है, तो हम ये समझते हैं कि किस प्रिंसिपल पे इस योजना को बनाया गया है। सबसे पहला देखिएगा, बैंकिंग द अनबैंक्ड। ठीक है, तो अगर आप लोग जाते हो कभी बैंक अकाउंट जाते थे लोग खोलने, उसमें बहुत सारे ताम झाम हुआ करते थे, ये वाले डॉक्यूमेंट दो, वो वाले कागज दो, वो वाले पत्तल दो। सबके पास इतने डॉक्यूमेंट्स होने पॉसिबल नहीं है। तो एक नया अच्छा चीज किया गया कि अब आप सिर्फ एक अपना आधार दे सकते हो। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी चीज हो गई, बैंकिंग द अनबैंक्ड। अब सभी के लिए आसान हो चुका था क्योंकि अब आप लोग ऑनलाइन अपने अकाउंट खोल सकते थे। बेसिक सेविंग बैंक डिपॉजिट की तरह ही वर्क कर रहा था, ऑनलाइन अपने अकाउंट खोल सकते हो मिनिमल पेपर वर्क और जीरो जीरो बैलेंस के साथ। ठीक है, जिसपे किसी भी तरीके का कोई भी चार्ज आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, रिलैक्स केवाईसी है, ऑनलाइन मोड में आप इसे खोल रहे हो, कैंप मोड में लग रहा है कि आप अपने अकाउंट्स खोल सको। ठीक है, इसके अलावा सिक्योरिंग द इनसिक्योर्ड, तो कभी भी जब आप लोग अपना अकाउंट खोलते हो आपको आपका डेबिट कार्ड मिलेगा इस अकाउंट के साथ में, ताकि आप कैश विड्रॉ कर सको उस डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करके अलग अलग लोकेशन पर जा करके, और वहां पर पेमेंट भी कर सको। साथ में जो अच्छी चीज थी वो ये थी कि इस पे आपको फ्री एक्सीडेंट इंश्योरेंस मिल रहा था, कितने तक का, दो लाख रुपए तक का यहां आपको फ्री एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवरेज दिया जा रहा था। एक बहुत अच्छी बात और ये भी थी कि यहाँ पे अनफंडेड को फंडिंग की जा रही थी। बाकी बहुत तरीके के प्रोडक्ट्स लाए गए, जैसे ओवरड्राफ्ट ला दिया गया था, माइक्रो पेंशन दिया जा रहा है, माइक्रो इंश्योरेंस, ये सारी की सारी चीजों की सुविधाएं आपको इस योजना के तहत मिल रही थी। तो ये तो बेसिक प्रिंसिपल हो गया किस तरीके से एक अकाउंट को खोल के तमाम सुविधाओं से हम सभी गरीब वर्ग को भी जोड़ सकते हैं ताकि उन्हें अलग ना महसूस हो, उन्हें भी सारे फाइनेंशियल प्रोडक्ट एक अफोर्डेबल कॉस्ट पे दिया जा सके। अब देखो, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो पूरी योजना है इसके सिक्स पिलर्स होते हैं। कितने पिलर्स बच्चों? सिक्स पिलर्स होते हैं। कौन कौन से पिलर्स हैं? सबसे पहला देखो, universal access to banking services. तो ऐसा नहीं है कि आप जिस अकाउंट जहां जिस ब्रांच पे खोले हो उसी ब्रांच पे आपको जाना है, आप किसी भी ब्रांच पे विजिट कर सकते हो और आपका काम वैसे हो सकता है, ठीक है। तो वो चीज लिखी हुई है universal access to banking services, ठीक है। कहीं भी आप जाओ branch and banking correspondence easily हो जाएगा। ओवरड्राफ्ट की सुविधा दी जाती है। ओवरड्राफ्ट का मतलब होता है जैसे क्रेडिट कार्ड है, ओवरड्राफ्ट भी एक एडवांस है। यानी कि मान लो आपने अपना अकाउंट खोला, ठीक है, और किसी भी वजह से आपको कुछ और पैसों की जरूरत है पर वो आपके पास नहीं है, तो बैंक आपको पहले ही एडवांस में कुछ पैसे दिया रहता है कि ये आप रखो, कल को आपको जरूरत पड़ी तो आप इसका खर्च करना, लेकिन उसके बाद हमें रिटर्न कर देना। तो बैंक आपको एडवांस में कुछ अमाउंट दिया रहता है, इसी को ओवरड्राफ्ट कहते हैं। जनरली ये करंट अकाउंट पे मिलता है, लेकिन Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana में ये एक सेविंग अकाउंट पे भी दिया जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों को ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी दी जा रही है और ये फैसिलिटी दस हजार तक की है। जो भी एलिजिबल एडल्ट है उन्हें ये फैसिलिटी दी जाती है। इसके अलावा फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोग्राम लगाए जाते हैं ताकि लोगों को बताया जा सके कि आप अपने अगर अकाउंट खोलते हो तो उस पर आपको इंटरेस्ट मिलता है, आप अपने पैसे कैसे निवेश कर सकते हो, ताकि घर में रखे रखे इधर उधर खर्च करने से अच्छा सही जगह पे उसका खर्च करो। तो ये सब भी इसके अंदर ऑर्गेनाइज होता रहता है। Creation of credit guarantee fund, मान लो ओवरड्राफ्ट दिया गया, कोई व्यक्ति नहीं पास कर पाया, उसे वापस नहीं कर पाया बैंक को, तो बैंक का नुकसान होगा, तो सरकार ने क्रेडिट गारंटी फंड की इंतजाम कर रखी है कि सरकार उसे पे आउट कर दे, ठीक है। देन इंश्योरेंस दिया जाता है इस अकाउंट पे, तो ये अकाउंट जो खोलता है उसे एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर मिलता है एक लाख तक का और लाइफ कवर मिलता है तीस हजार तक का। जो भी अकाउंट खोला गया है पंद्रह अगस्त 2014 से लेकर इकतीस जनवरी 2015 के बीच में, उन सभी को इतना आ, इतना इंश्योरेंस मिलता है। पेंशन स्कीम भी रखी गई है उन लोगों के लिए जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के हैं। तो ये तो सिक्स पिलर्स हो गए जो इस स्कीम के अंदर आते हैं, जिस पे ये स्कीम वर्क कर रही है। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अभी तक अगर हम बात करें इस स्कीम की अचीवमेंट्स क्या रही हैं, क्या अचीव किया गया है, तो देखो जरा ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला तो जो डिजिटल बैंकिंग की तरफ अप्रोच है वो अच्छा हुआ है, वो बढ़िया देखने को मिला है, वो चीज लिखी भी हुई है, अप्रोच टुवर्ड्स डिजिटल बैंकिंग। तो जो अकाउंट्स खोले गए हैं ये ऑनलाइन अकाउंट्स खोले गए हैं। Core banking system, core banking basically centralise system है, सबको एक, सारे सर्वर्स को एक जगह कनेक्ट करता है, जिससे इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह भेजना आसान है। तो सारे अकाउंट्स इसके अंदर खोले गए हैं। दूसरा, पहले क्या होता था, पहले जब jan dhan yojana आया था तो ये था कि भाई बहुत मुश्किल है सबका अकाउंट खोलना, क्योंकि बहुत लोग हैं जो अकाउंट नहीं खोलना चाहते थे, तो हर एक घर में एक लोगों का तो अकाउंट हो। लेकिन जब इसका रिवैम्प्ड वर्जन आया तो कहा गया हर एक घर में नहीं, हर एक व्यक्ति का एक अकाउंट होना चाहिए। तो ये इनका नया फोकस हो गया था कि जो फोकस है वो हमने शिफ्ट कर दिया है एवरी हाउस होल्ड से एवरी अनबैंक्ड अडल्ट की तरफ।
इसके अलावा एक्सटेंड किया गया था कुछ नए फीचर्स के साथ। उसमें क्या किया गया था, जो एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर दिया जा रहा था रुपे कार्ड्स के ऊपर, वो पहले एक लाख की थी, लेकिन इसको एक लाख से बढ़ाकर दो लाख कर दिया गया था उनके लिए जिनके अकाउंट्स खोले गए हैं आफ्टर ट्वेंटी एट अगस्त 2018, उनके लिए ये बढ़ा दिया गया था। ओवरड्राफ्ट पहले जैसे मैंने आपको बताया ओवरड्राफ्ट क्या होता है, दस हजार की अभी मिल रही है, पहले दस हजार नहीं था, पहले पांच हजार था, इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया, दस हजार तक कर दिया गया और दो हजार बिना किसी कंडीशन का दिया जाता है। अपर एज की जो लिमिट है ओवरड्राफ्ट के लिए ये सिक्सटी से बढ़ाकर कितनी कर दी गई, सिक्सटी फाइव कर दी गई। इसके अलावा Jan Dhan दर्शक ऐप, ये एक मोबाइल एप्लीकेशन है जो लॉन्च किया गया था एक सिटीजन सेंट्रिक प्लेटफॉर्म की तरह, यानी कि कोई भी अगर लोकेट करना चाहता है कि बैंकिंग टच पॉइंट जैसे bank branch, ATM, bank मित्र, पोस्ट ऑफिस, ये सब कहाँ है, तो आसानी से इससे वो इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, इसलिए एक सिटीजन सेंट्रिक प्लेटफॉर्म कहा गया। Then अगर हम ध्यान दें कि अभी हाल फिलहाल में क्या न्यूज आई थी, तो देखिएगा इन्फॉर्म किया गया है भगवत कराड जो कि minister of state for finance है हमारे देश में, इन्होंने इन्फॉर्म किया है रिटन रिप्लाई में राज्यसभा में कि 47.57 करोड़ Jan Dhan अकाउंट्स को खोला गया है 30 नवंबर तक। 30 नवंबर तक अपने देश में 47.57 करोड़ Jan Dhan अकाउंट्स खोले जा चुके हैं। इसमें से 38 करोड़ जो हैं ये क्या है, ये अपने देश में there are around 38 crore functional Jan Dhan accounts in the country, while only ten lakh seventy nine thousand Jan Dhan accounts are duplicate. इसके अलावा जैसा इन्फॉर्म किया गया है बैंक्स के द्वारा 19.90 करोड़ अकाउंट होल्डर्स जो हैं इनका कोई भी फंक्शनल डेबिट कार्ड नहीं है और 4.44 करोड़ अकाउंट होल्डर्स जो हैं इन्होंने अपना रुपे कार्ड रिन्यू नहीं कराया है। एक वैलिड टाइम होता है उसके बाद रिन्यू कराना है, वो अभी तक इन्होंने नहीं कराया है। तो ये इन्फॉर्मेशन है, इतने नंबर ऑफ अकाउंट खुले हैं जिसमें से ये फंक्शनल है। कोई भी अकाउंट अगर दो साल तक नहीं चल रहा है तो इसे इनऑपरेटिव या डोर्मेंट कहते हैं। तो इतने इसमें से फंक्शनल हैं, बाकी इनऑपरेटिव हैं। ये वो अकाउंट्स हैं जो डुप्लीकेट हैं, ट्वाइस रिटर्न, ठीक है। इसके अलावा ये भी बताया गया कि जो 19.90 करोड़ अकाउंट्स हैं, ठीक है, इनके पास में फंक्शनल डेबिट कार्ड नहीं है और 4.44 जो हैं इन्होंने अपने कार्ड को रिन्यू नहीं कराया। न्यूज ये थी, इसलिए पूरा पूरा Jan dhan yojana हमने डिस्कस कर लिया। I hope आपको ये, अ, क्लास अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ मैं आपके साथ मिलती रहूंगी अपने banking wallah YouTube Channel पर। So have a great day ahead. जय हिंद, जय Bharat. God bless you people, love you, bye.